इंडिया में सेक्स, लव मेकिंग सीन्स इनको लेकर ज़्यादा बात नहीं होती है, टैबू है। लेकिन ये भी सच है कि फिल्मों में अगर इस तरह के सीन्स होते हैं तो सबसे ज़्यादा चर्चा उसी की होती है और सबसे ज़्यादा देखा भी उसे ही जाता है। YouTube पर इस तरह के वीडियोस पर जो व्यूज़ है वो अपने आप में बताता है कि इंडिया में देखना पसंद करते हैं लेकिन बात करना पसंद नहीं करते। यही कारण है कि intimacy, sex scenes, love making scenes Hindi फिल्मों का एक अहम हिस्सा रहा है और hindi फिल्मों की हीरोइनों ने भी इस तरह के रोल्स करके अपना बोल्ड रूप ऑडियंस के सामने पेश किया है। एक टाइम था जब हीरोइंस जब शादी कर लेती थी तो उसके बाद इस तरह के सीन्स नहीं करती थी, परहेज करती थी, नो किसिंग सीन्स ये सारी बातें करती थी। लेकिन अब ज़माना बदल गया है। अब Actresses शादी हुई हो नहीं हुई हो उस चीज़ को अपने करियर के बीच में नहीं लाती है। यानी कि वो shadishuda है, वो बच्चे की माँ है, वो उसकी पर्सनल लाइफ है, लेकिन प्रोफेशनली वो एक एक्टर है और एक्टर होने के नाते अगर उन्हें कहानी के हिसाब से स्क्रीन पर इंटीमेसी करनी है तो वो करेंगी भी। तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे उन्हीं Actresses की जिन्होंने शादी के बाद भी इस तरह के बेहद इंटीमेट सीन्स दिए, बोल्ड सीन्स दिए और लोगों की सोच बदलने पर मजबूर कर दिया कि shadishuda हैं, बच्चे की माँ हैं तो क्या हो गया, अगर स्क्रीन पर इंटीमेसी की है तो वो उनके काम का ही हिस्सा है। इस लिस्ट में पहला नाम है एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा का। प्रियंका चोपड़ा ने निक जोनस से शादी की। शादी के बाद ही प्रियंका का बोल्ड अवतार देखने को मिला film द वाइट टाइगर में। इस film में राजकुमार राव एक्टर के रूप में काम कर रहे थे। इंग्लिश लैंग्वेज की ये film थी। इसी film में एक Scene है गाड़ी के अंदर का, जहां पर प्रियंका राजकुमार राव की गोद में बैठकर उनके साथ रोमांस करती है, उनके साथ स्मूच करती है। ये हॉट Scene YouTube पर काफी वायरल हुआ। इस लिस्ट में दूसरा नाम है एक्ट्रेस लारा दत्ता का। लारा दत्ता ने महेश भूपति के साथ शादी की और वो अब बच्चों की मां भी है। इसी बीच लारा दत्ता की हाल ही में एक वेब सीरीज आई हिकअप्स एंड हुकअप्स करके। इस वेब सीरीज में लारा दत्ता ने भी खूब बोल्ड सीन्स दिए हैं, इंटीमेट सीन्स दिए हैं और लव मेकिंग सीन्स दिए हैं। इस लिस्ट में तीसरा नाम है राधिका आप्टे का। राधिका आप्टे जिस तरीके की फिल्में करती है उससे कहीं ना कहीं वो अपनी सोच भी लोगों तक पहुंचाती है और वो पहले ही कह चुकी है कि एज एन आर्टिस्ट मैं डायरेक्टर की कठपुतली हूँ और अगर मेरे डायरेक्टर को लगेगा कि कहानी में ऐसा करना पड़ेगा तो मैं करूँगी, अगर मैं नहीं करती हूँ तो ये मैं अपने प्रोफेशन से चोरी कर रही हूँ, वो वाली बात होगी। इसीलिए राधिका आप्टे इसी क्लियर कॉन्सेप्ट पर चलती है। राधिका आप्टे की शादी 2012 में ही हो गई थी। बेनेडिक्ट टेलर के साथ वो मैरिड है। हालांकि शादी के बाद राधिका आप्टे ने बेहद बोल्ड Scene दिया था film पार्च्ड से और उससे कुछ सेक्स सीन्स वायरल भी हुए थे। इन सीन्स में राधिका सेमी न्यूड नजर आई थी। आदिल हुसैन के साथ उनके ये लव मेकिंग सीन्स थे और इन सीन्स ने काफ़ी सुर्खियां बटोरी थी। इस लिस्ट में चौथा नाम है काजोल का। वैसे तो काजोल बहुत ही सिंपल और क्लीन रोल्स के लिए जानी जाती है। नाइन्टीज़ में काजोल इंडस्ट्री में एक्टिव थी और तब उन्होंने ज़्यादा इंटीमेट सीन्स नहीं किए थे, लेकिन शादी के बाद काजोल जो वापस एक स्ट्रॉन्ग कमबैक चाहती थी बच्चे होने के बाद, तब उन्होंने आमिर खान के साथ film फना में कुछ बोल्ड और लव मेकिंग सीन्स दिए थे और ये सीन्स सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हुए थे। इस लिस्ट में पांचवा नाम है south एक्ट्रेस समांथा का। समांथा जो नागा चैतन्य के साथ मैरिड है, उन्होंने Hindi web series Family Man 2 के लिए कई इंटीमेट सीन्स दिए हैं। इसमें शर्ट उतारना और चेस्ट टचिंग वाले सीन्स भी हैं। इसके अलावा और भी कई Actresses हैं जो शादी के बाद बोल्ड सीन्स दे चुकी है, फिर चाहे करीना कपूर इन की एंड का हो या फिर ऐश्वर्या राय जिन्होंने ए दिल है मुश्किल में रणबीर के साथ स्मूथ सीन्स दिए थे। इन Actresses ने समय-समय पर लोगों की उस स्टीरियोटाइप सोच को तोड़ने की कोशिश की है कि एक्ट्रेस शादी है या एक्ट्रेस का बच्चा है तो क्या हुआ, वो अपना प्रोफेशन कर रही है। जिस तरह से film में डांस, एक्टिंग, डायलॉग बोलना वो उनके काम का हिस्सा है, वैसे ही इंटीमेट सीन्स भी उनके काम का हिस्सा है। लेकिन अक्सर इंटीमेट सीन्स पर काफ़ी चर्चाएं होती है, ये सीन्स सुर्खियां बटोरते हैं, जैसे कि इस वक्त दीपिका पादुकोण के सिद्धांत चतुर्वेदी के साथ film गहराइयां में जो सीन्स हैं उनकी काफ़ी चर्चा है।